तो गाइस प्रेजेंट सिंपल के वर्किंग रूल के बाद अब हम इसके जो एप्लीकेशंस है, इसकी जो यूजेज है, जो एग्जाम्स में पूछी जाती है, तो वहाँ पे इसी में से असल में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसी स्ट्रक्चर के हिसाब से पूछे जाते हैं। तो अब हम उस पर बात करेंगे यहाँ पे कि एग्जाम्स में इसका स्ट्रक्चर कैसे रहेगा और कहाँ कहाँ पे जाके ये एप्लीके ये प्रेजेंट सिंपल जो है वो एप्लीकेबल रहता है या कहाँ कहाँ पे जाके यूज़ होता है। जैसे अगर आपको एग्जाम्स में ऐसे दिया होगा, फॉर एग्जांपल वहाँ पे आपको ऐसे दिया होगा, कोई आ, आपको यहाँ एग्जांपल मैं दे देता हूँ, यहाँ पे the doctor दी है, यहाँ पे भी तो यहाँ पे लिख लेता हूँ the doctor dash patients. तो यहाँ पे आपको दिल ये वही से दिया होगा will treat, या तो ऐसे आएगा कि इसको आप करेक्ट कीजिए, फिर ऑप्शंस दिए होंगे तो इसको आप सेंटेंस करेक्शन बोल लेते हैं, तो इसमें ये ऐसे भी आ सकता है। तो the doctor will treat patients, तो इसको आपको करेक्ट करना है। अब आपको जब आप देखोगे तो अगर आप देखोगे इसमें लैंग्वेज के हिसाब से इस वाले सेंटेंस में यहां पे सब कुछ इसका ठीक है, सब्जेक्ट भी ठीक है, उसका जो एग्रीमेंट है विद वर्ब वो भी ठीक है, और जो सारा का सारा सेंटेंस है वो वेल फॉर्म्ड है। तो इसमें अगर ग्रामेटिकली हम देखें, इसमें कोई भी चीज यहां पे हम कहेंगे इल फॉर्म्ड नहीं है, तो यहां पे जो है ये वेल फॉर्म्ड है, वेल फॉर्म्ड सेंटेंस है। तो एग्जामिनर आपको इसकी करेक्शन के बारे में क्यों पूछेगा? असल में उसको जानना जो है वो उसको जानना है कि इसकी एप्लीकेशन हमें आती है कि नहीं आती है। तो यहां पे अगर हम देखें कि आपको ये अंदाजा लगाना है, ठीक है यहां पे तो वेल फॉर्म्ड ये सेंटेंस है, इसमें ग्रामेटिकली कोई करेक्शन की जरूरत नहीं है, लेकिन क्या ये स्ट्रक्चर जो यहां पे सेंटेंस का है, अगर हम इस पे ध्यान देंगे तो ये तो एक जनरल थिंग है। अगर मैं बोलूंगा कि टीचर का, का क्या काम रहता है, तो टीचर का तो काम है पढ़ाना, ऐसा थोड़ी ना होगा कि टीचर मतलब जाके ट्रीटमेंट करेगा। अगर इसी तरह हम बोलें कि डॉक्टर का क्या काम होता है, तो ये तो एक जनरल चीज है कि डॉक्टर का काम है पढ़ाना, ये सॉरी ट्रीट करना पेशेंट्स को। इसी तरह अगर हम देखें कि अगर हमारे पास कोई आर्किटेक्ट है तो उसका जो जनरल थिंग है तो वो थोड़ी ना वहां पे जाके गिटार उठाएगा और फिर म्यूज़िक मतलब एक स्टूडियो खोलेगा तो वहाँ पे जाके वो म्यूज़िक कोई कलेक्शंस के बारे में वहाँ पे डिस्कस म्यूज़िक कलेक्शंस के बारे में करेगा या उन म्यूज़िक से रिलेटेड कोई बात करेगा। ठीक है, वो हॉबी होगी तो वो अलग से बात है, लेकिन यहाँ पे जो ये चीज़ है ये जहन में उतारनी है हमें कि कहाँ पे कौन सा टेंस हमें इस्तेमाल करना है, तो यही एग्जाम्स में पूछा जाता है। जैसे हमारा है सबसे पहले तो या तो आपको ये एग्जाम्स में ऐसे दिया होगा कि आपको इसको करेक्ट करना है, वो तो एक बात हो गई, लेकिन करेक्ट क्या करेंगे, ग्रामेटिकली को ठीक होता है, तो इस हिसाब से ये जरूरी जानना होगा आपको कि कहां कहां पे जाके प्रेजेंट सिंपल का इस्तेमाल होता है। एक तो हुई ये चीज, या तो ऐसे दिया होगा या तो ये फिलर की सूरत में दिया होगा, जो मैं अक्सर बेशतर बात करता हूं, ऐसे ही एग्जाम्स में आता है। तो फिलर की सूरत में कैसे आएगा, आपको डैश दिया होगा तो यहां पे आपको टेंस फॉर्म लिखनी है या वर्ब फॉर्म लिखनी है, ठीक है।
जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लिखेंगे यहाँ पे आई गो टू स्कूल, तो मैं क्या कर रहा हूँ, स्कूल जा रहा हूँ डेली। तो यहाँ पे इस गो के बदले में, ये गो के बदले आपको क्या दिया जाएगा, यहाँ पे आपको डैश दिया जाएगा। तो फिलर यहाँ पे आपको अब देना है, क्या आ जाएगा यहाँ पे, कौन सी वर्ब फॉर्म आ जाएगी, कौन सी टेंस फॉर्म आ जाएगी। तो लिखने को तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, कोई भी, जैसे कि वेंट है आपके पास तो ये भी लिख सकते हैं। कोई लिखेगा, कोई लिखेगा हैड गॉन, ठीक है, हैड गॉन, तो कोई ये भी लिख सकता है, तो वेल फॉर्म्ड सेंटेंस बनेगा। लेकिन यहाँ पे गो ही क्यों आएगा ये जानना यहाँ पे जरूरी रहेगा। तो इसी हिसाब से ये वाला फिर आ, आप एग्जाम्स में काउंट होगा, ये वाला सही है, ये वाला गलत है। क्यों? तो वो तो इसी पे है डिपेंडेंट सारा के सारा कि हमें इसका यूजेज जानना है, एप्लीकेशन जाननी है कि कहाँ पे इस्तेमाल होती है। तो इसीलिए हमने जो है प्रेजेंट सिंपल की एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पे कुछ हम जानेंगे। तो सबसे पहली जो इसकी एप्लीकेशन है, जो हमारा प्रेजेंट सिंपल का टेंस है, वो कहाँ पे यूज होता है? एक हैबिचुअल एक्शन अगर आपको होगी तो हैबिचुअल एक्शन को एक्सप्रेस करने के लिए प्रेजेंट सिंपल टेंस का इस्तेमाल होता है। जैसे कोई भी चीज, कोई भी एक्शन जो आपको अब दी गई हो वहां पे एग्जाम्स में, अगर वो हैबिचुअल होगी, अगर वो आदतन होगी, कोई आदत दी गई होगी वहां पे एग्जाम्स में किसी क्वेश्चन में पूछी गई होगी, तो इसमें कौन सी वर्ब फॉर्म आएगी या क्या ये सही है या नहीं है। तो आपको सबसे पहले क्या देखना है, कहीं ये हैबिचुअल एक्शन तो मत है। अगर हैबिचुअल एक्शन है तो इसका मतलब जाहिर सी बात है फिर उसके साथ प्रेजेंट सिंपल का इस्तेमाल होना चाहिए। तो अगर हैबिचुअल एक्शन होने के बावजूद प्रेजेंट सिंपल का इस्तेमाल आपको नहीं दिखा तो आप तो ऑब्वियसली कहेंगे नहीं ये वाला तो गलत है, इसमें करेक्शंस ये ये आएंगी। तो यहां पे अगर देखें आई बाथ डेली, तो मैं हर रोज क्या कर रहा हूं, हर रोज जो मेरी अब आदत बन चुकी है, तो हैबिचुअल एक्शन है कि मैं क्या कर रहा हूं, मैं नहाता हूं रोज। इसी तरह कोई वहां पे अगर दिया होगा I brush my teeth daily, तो ये वाला सही है कि गलत है? तो सही है, क्योंकि यहाँ पे जो ये डेली वाला है हैबिट है हमारा, तो यहाँ पे सही होगा ये लिखना आई ब्रश माई टीथ, तो ये वाला सही है, प्रेजेंट सिंपल का ही यूजेज है, ठीक है। ऐसे इसी तरह आई गो टू स्कूल, तो डेली है इसमें भी, तो हम तो रोज स्कूल जाते हैं हॉलीडेज के बगैर, तो इसमें भी प्रेजेंट सिंपल का ही इस्तेमाल होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये भी हमारे पास हैबिचुअल एक्शन ही है। ये सबसे पहला यूजेज है प्रेजेंट सिंपल का। अब दूसरे यूजेज पे हम आ जाते हैं, वो है कि प्रेजेंट सिंपल जो है वो इस्तेमाल होता है जनरल थिंग को एक्सप्रेस करने के लिए। तो जनरल थिंग क्या होता है, जिसमें हमें ऑलरेडी पता है कि क्या कोई शख्स क्या कर रहा है, कोई मतलब कोई चीज़ कैसी है। जैसे अगर बोले यहाँ पे द डॉक्टर डैश पेशेंट्स, तो हम हम सबों को मालूम है कि डॉक्टर क्या करता है, वो ट्रीट करता है पेशेंट्स को। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, कोई यहाँ पे ट्रीट भी लिखेगा, ट्रीट ही खाली लिखेगा, लेकिन यहाँ पे ट्रीट नहीं आएगा, यहाँ पे ट्रीट्स आएगा। क्यों? जो हमने बात की थी अभी पर्सन की, क्योंकि जो हमारा ये द डॉक्टर है यहाँ पे, ये हमारा सिंगुलर है, ये हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है। तो जब सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो हमने तो बात की ही थी, तब तो कौन सी फॉर्म होगी, एस फॉर्म और ई एस फॉर्म इस्तेमाल होगी। तो अगर ट्रीट दिया गया था तो यहाँ पे तो ट्रीट्स फिर आ जाएगा, क्योंकि द डॉक्टर जो यहाँ पे है वो सिंगुलर सब्जेक्ट है। इसी को कनकॉर्ड भी बोलते हैं कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए और प्लूरल वर्ब के साथ प्लूरल, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब आनी चाहिए। तो इसी को तो कनकॉर्ड भी बोलते हैं, उसी को बोलते हैं हम agreement of subject with verb. तो वो भी यहाँ से थोड़ी थोड़ी आप उसके बारे में भी यहाँ जान सकते हैं। तो यहाँ जो है द डॉक्टर, ये हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसीलिए यहाँ पे आएगा क्या, ट्रीट्स आ जाएगा। तो टेंस फॉर्म अगर यहाँ पे देनी हो तो ट्रीट्स आ जाएगी, ये सही होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये जो है ये जनरल थिंग है। तो जनरल थिंग को एक्सप्रेस करने के लिए हमेशा कौन से टेंस का इस्तेमाल कीजिएगा, वो है प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनिट जिसको आप बोल लेते हैं। अगर यहाँ पे दूसरी एग्जांपल लिखें द टीचर, तो सारे के सारे अब खुद ही इसमें लिख, लिखेंगे क्या है, तो टीचर्स तो है होगा यहाँ पे भी, क्योंकि हमारा जो सब्जेक्ट है यहाँ पर भी द टीचर, ये तो सिंगुलर वाला है। तो तीसरा जो यूजेज है इसका वो है कि इसको इस्तेमाल किया जाता है कोई भी अगर एडमिटेड फैक्ट या यूनिवर्सल फैक्ट हो। जैसे हम सबों को पता है, ये हमने माना है और ये यूनिवर्सल फैक्ट है, ये एक यूनिवर्सल फैक्ट जो हम कहेंगे या यूनिवर्सल ट्रूथ भी कह सकते हैं। तो ये सबों ने माना है ये चीज, कौन सी चीज, कि जो सन है ये जनरल चीज भी है या यूनिवर्सल फैक्ट भी है। द सन क्या होता है, सन को डैश इन द ईस्ट, तो ये जो तुलू होता है, तो सूरज कहां से चढ़ता है, तो वो तो ईस्ट में ही चढ़ता है। तो द सन यहां पे राइज की फिर करेक्ट फॉर्म क्या आएगी, टेंस फॉर्म, तो यहां पे आ जाएगा इसका राइजेस। क्यों आ जाएगा यहां पे राइजेस? बिकॉज यहां पे जो द सन है ये हमारा है सिंगुलर, तो यहां पे भी सिंगुलर आ जाना चाहिए। और आपको तो पता ही है कि जब प्रेजेंट सिंपल में जब सब्जेक्ट सिंगुलर होता है या third person singular he she it होता है या कोई भी सिंगुलर नेम होता है, तो द सन तो है हमारा सिंगुलर नेम, इसका मतलब यहां पे भी इसके साथ एस फॉर्म और ई एस फॉर्म का इस्तेमाल होगा। तो यहां पे भी इसीलिए the sun rises in the east. तो इस हिसाब से दूसरी एग्जाम्पल यहां है the earth dash round the sun. तो क्या कर रही है ये अर्थ जो है ये रिवॉल्व कर रही है, ये चक्कर लगाती है किसके, जो सन है उसके इर्द गिर्द ये क्या कर लगा रही है, चक्कर लगा रही है। तो ये तो यूनिवर्सल फैक्ट है, इसीलिए यहां पे फिर क्या आ जाएगा, बिल्कुल सही है, रिवॉल्व्स यहां पे आ जाएगा। तो इसी तरह एग्जाम्स में आपको ये पूछा जाएगा।
आ, तो चौथी जो इसकी एप्लीकेशन एप्लीकेशन है प्रेजेंट सिंपल की, वो क्या है कि जब भी कोई कमेंट्री हो, कोई भी कमेंट्री, जैसे आप मैच की कमेंट्री सुनते हैं या किसी भी, अगर फिफ्टींथ ऑफ अगस्त हो या ट्वेंटी सिक्स जनवरी हो, तो वो जो फिर एक परेड की जो वो कमेंट्री होती है वो किस टेंस में होती है, वो ऑलवेज होती है प्रेजेंट सिंपल और प्रेजेंट इंडेफिनिट में। जैसे कमेंट्री अगर आप करेंगे, कहेंगे इसकी जो क्रिकेट में हम कमेंट्री सुनते आए हैं, वहां पर लिखा वो बोलते रहते हैं the bowler bowls the ball, तो ये ऐसे ही आएगा, द फील्डर कैचेज इट, तो इसी तरह ये जो है बाउल्स कैचेस, तो ये सारा आ, सारा जो है ये प्रेजेंट सिंपल टेंस में आएगा। तो कोई भी कमेंट्री जो होगी वो रेडियो की हो, टीवी की हो, किसी भी इवेंट की हो कमेंट्री, तो वो क्या आ जाएगी, उसके साथ प्रेजेंट सिंपल का इस्तेमाल होगा। तो गाइज अब आपको एग्जाम्स में अगर ऐसे कोई सेंटेंस दिया होगा जो कमेंट्री की सूरत में होगा, तो वहां पे आप फिर निश्चिंत होकर कौन सा इस्तेमाल कीजिएगा, प्रेजेंट सिंपल का टेंस इस्तेमाल कीजिएगा। इसी तरह अगर कोई एक्शन, अब देख ले आप, अगर कोई एक्शन जो होगी तो फ्यूचर में, अभी नहीं हुई है, ना हो रही है, ना अभी हो रही है, ना अभी हुई है, लेकिन कब होगी, फ्यूचर में होगी। तो इसका मतलब ये था अगर ये फ्यूचर में हो, होने जा रही है, इसका मतलब ये था फिर इसके साथ फ्यूचर सिंपल आना चाहिए था या फ्यूचर का कोई टेंस आना चाहिए था। लेकिन इस वाली एक्शन में यह चीज याद रखनी है कि फ्यूचर में होगी, अभी तो नहीं हुई है, लेकिन एक इसका डेफिनेट स्केड्यूल होगा, एक इसका डेफिनेट प्लान होगा, तो उस प्लान के हिसाब से होगी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज है, बहुत से एग्जाम्स में ये वाला जो यूजेज पूछा जाता है, तो वो इसको नोट कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज है प्रेजेंट सिंपल का कि कोई भी एक्शन जो फ्यूचर में होने वाली है लेकिन किसी डेफिनेट स्केड्यूल से होने जा रही है, किसी डेफिनेट प्लान से होने जा रही है, तो उसके साथ प्रेजेंट सिंपल टेंस का इस्तेमाल कीजिएगा। जैसे एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे, मैंने लिखा है the CM dash at ten A M. तो अगर आप इसमें टेंस फॉर्म देंगे, मैं आपको यही से वर्ब देता हूं अराइव, तो क्या आएगा फिर यहां पे, यहां पे बिल्कुल अराइव्स आएगा, क्योंकि हमारा जो द सीएम यहां पे सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो इस हिसाब से यहां पे एस फॉर्म और ईएस फॉर्म आएगी। तो ईएस इस समय इसमें एस खाली ऐड करना है, तो यहां पे अराइव्स फिर आ जाएगा। लेकिन क्यों अराइव्स ही, अराइव्ड क्यों नहीं, या विल अराइव क्यों नहीं? क्योंकि ये जो है ये अभी तो एक्शन नहीं हुआ है, सीएम तो अभी नहीं आए हैं, तो कभी आएंगे, फ्यूचर में आएंगे, लेकिन जो उसका आना होगा वो सीएम का किसी प्लान के तहत होगा, किसी स्केड्यूल के तहत होगा। तो ये वाली एक्शन जो है फ्यूचर में होने वाली है, लेकिन इसका कोई स्केड्यूल है, डेफिनेट प्लान है, इसलिए इसके साथ हम क्या इस्तेमाल करेंगे, प्रेजेंट सिंपल का टेंस इसके साथ इस्तेमाल करेंगे।
तो इसी तरह एग्जामिनर आपको ये दे सकता है ऐसे, यही एग्जाम, एग्जाम्पल आप ले लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। द सीएम आपको ऐसे दिखा, लिख दिया होगा will arrive at ten A M, तो ठीक कीजिएगा इसको। तो सभी तो बोलेंगे हाँ ठीक ही है, बिल्कुल आने वाला है, तो अभी तो नहीं आया हुआ है, फ्यूचर ही होगा, लेकिन नहीं होगा फ्यूचर इसमें, इसमें, इसमें इस्तेमाल, क्योंकि ये एक डेफिनेट प्लान और डेफिनेट स्केड्यूल की त-, के तहत होगी ये काम, इसीलिए इसके साथ फ्यूचर नहीं आएगा, पास्ट नहीं आएगा, इसके साथ प्रेजेंट सिंपल का टेंस आएगा। और वो कैसे बनता है इस वाली सूरत में, सब्जेक्ट प्लस, अ, वर्ब की एस फॉर्म और एस फॉर्म, because subject हमारा है सिंगुलर। तो इसी तरह अगर देखेंगे जो इसका और एक यूजेज है वो है कि ये कोई पास्ट एक्शन जो हुआ है, अब अगर कोई एक्शन जो पास्ट में हुआ है तो हुआ है, लेकिन अब प्रेजेंट में उसका क्या काम, तो वो पास्ट एक्शन जो हुई है उस एक्शन को एम्फेटिक बनाने के लिए प्रेजेंट में उस पर एम्फेसिस देने के लिए, उसको असर अंदाज बनाने के लिए, उस पर जोर देने के लिए, वो एक्शन पास्ट में तो हुई है लेकिन प्रेजेंट में क्या करना है हमें, प्रेजेंट में हमें उसको एम्फेटिक बनाना है ताकि उसका असर आ जाए प्रेजेंट में। तो गाइस अजान हो रही है, हमें थोड़ा सा छोटा सा पॉज लेना पड़ेगा। गाइस हम जो बात कर रहे थे वो हम, अ, APPLICATIONS के बारे में बात कर रहे थे, जो प्रेजेंट सिंपल के APPLICATIONS है तो उनमें, अ, उनके बारे में हम यहाँ पे, अ, जानने, अ, की कोशिश कर रहे थे। तो जब अब आपको कोई भी एक्शन जो पास्ट में हुआ होगा लेकिन उसको क्या करना है, उसको एम्फेटिक बनाना है इन प्रेजेंट, ताकि वो एक असर छोड़ जाए लोगों पे। तो इस, इसलिए उसके साथ कौन सा इस्तेमाल करना है टेंस, तो हमारा प्रेजेंट सिंपल इसके साथ इस्तेमाल करना है। जैसे अगर हम बोल लें, अ, prophet, uh, peace be upon him, तो यहाँ पे डैश दिया हुआ है लव मैनकाइंड, तो उन्होंने जो ये बात है prophet, uh, peace be upon him, उन्होंने जो ये बात कही है वो उन्होंने पास्ट में कही है। लेकिन अगर अब इसको ऐसे बोले हैं, बोलेंगे हम said, the prophet peace be upon him said love mankind, तो इस ये एम्फेटिक नहीं बनता यहाँ पे, क्योंकि इसमें क्या है, हमने पास्ट का इस्तेमाल सेड किया था। तो इसको एम्फेटिक बनाने के लिए ताकि ये, ये ना लगे आप कोई ऐसे मतलब इसका, अ, ये जो है, अ, मीनिंग ऐसे निकालने की कोशिश करेंगे कि ये तो ऐसे भी आ सकता है सेड, लेकिन इसकी, इसका मतलब तो ये हुआ फिर को कि जो सेड किया गया वो उन्हीं के, उन्हीं के लिए सेड किया गया था, उन्हीं के लिए बोला गया था, तो शायद जो प्रेजेंट में लोग हैं इनके लिए शायद नहीं है। तो इसी हिसाब से फिर तो वो एम्फेटिक नहीं रहेगा, क्योंकि फिर तो वो उन्हीं के लिए कहा गया था तो कहा गया था। लेकिन क्योंकि ये चीज़ जो है ये खाली उनके लिए नहीं कही गई थी, ये हर इंसान के लिए हमेशा के लिए कही गई है, तो ठीक है। तो इसी हिसाब से इसको तो एम्फेटिक अभी बनाना है, तो इस हिसाब से यहाँ पे फिर क्या आ जाएगा, सेज आ जाएगा। तो क्यों आएगा, because ये जो है पास्ट का एक्शन है, सही है, लेकिन इसको एम्फेटिक बनाने के लिए प्रेजेंट में इसके साथ प्रेजेंट सिंपल का टेंस जो है वो इस्तेमाल करना है। तो कोई भी एक्शन जो ऐसा हो जिस जो पास्ट में हुई हो लेकिन प्रेजेंट में उसको एम्फेटिक बनाना हो तो उसके साथ प्रेजेंट सिंपल का टेंस जो है वो इस्तेमाल कीजिएगा।
तो इसी के साथ जो इसका और एक यूजेज है वो है ट्रेन टाइमिंग्स एंड फिक्सचर्स को एक्सप्रेस करने के लिए प्रेजेंट सिंपल का टेंस जो है वो इस्तेमाल होता है। जैसे कोई भी टाइमिंग, ट्रेन टाइमिंग में ये भी आता है, ये खा-, बस टाइमिंग हो, भी हो सकती है, ये एरोप्लेन टाइमिंग भी हो सकती है, तो कोई भी टाइमिंग इसमें आ सकती है या फिक्सचर कोई भी। जैसे कि मैं एग्जांपल उसमें यहाँ पे क्लियर होगा, the last bus from Srinagar to Jammu dash at ten P M. तो जो आखिरी बस है वो निकलती है श्रीनगर से जम्मू की तरफ, तो कब निकलती है? जैसे हम यहाँ पे एग्जाम्पल में लिखेंगे लीव, आपके पास यहाँ पे वर्ब है तो क्या आ जा-, आ जाएगा, तो यहाँ पे लीव्स आ जाएगा। कैसे आ जाएगा लीव्स? Because यहाँ पे लास्ट बस ये सिंगुलर है तो यहाँ से एस फॉर्म और एस फॉर्म तो आएगी आएगी, तो वो तो हुई एक बात। अब दूसरी बात कि प्रेजेंट सिंपल लीव्स ही मैंने इस्तेमाल क्यों करा यहाँ पे, क्यों करा? Because ये तो ट्रेन टाइमिंग है, बस टाइमिंग है ऑब्वियसली, तो यहाँ पे ट्रेन टाइमिंग भी इसी में आती है, बस टाइमिंग भी, एरोप्लेन टाइमिंग भी, कोई भी ऐसी टाइमिंग जो है वो इसी में सारा का सारा आ जाएगा। तो यहाँ पे इसीलिए प्रेजेंट सिंपल यानी कि लीव्स का इस्तेमाल होगा। इसी तरह फिक्सचर अगर होगा, जैसे कोई भी चीज़ जो फिक्स होती है ऑलरेडी, अगर हम जो, अ, अक्सर बेशतर हम जो बात जानते हैं सभी, वो मैचेस का फिक्स होना होता है, वो वाला फिक्स नहीं जिसमें वो चीटिंग वाला फिक्स, वो नहीं, वाला फिक्स नहीं, जो मतलब प्लेइंग वाला फिक्स होता है। The final match between India and Australia for example, जो इनके दरमियान फाइनल खेली जा रही है, तो वो क्या हो रही है, वो कब शुरू होगी? आपके पास वर्ब है स्टार्ट, तो कब स्टार्ट होगी? आप यहां पे क्या लिखेंगे, यहां पे लिखेंगे स्टार्ट्स, स्टार्ट्स, because जो यहां पे फाइनल मैच है हमारा ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो यहां पे क्या आ जाएगा, यहां से एस फॉर्म और एस फॉर्म आ जाएगी। और क्यों प्रेजेंट सिंपल ही आ जाएगा? Because ये है फिक्सचर हमारा, तो फिक्सचर को एक्सप्रेस करने के लिए, ट्रेन टाइमिंग्स को एक्सप्रेस करने प्रेजेंट के लिए प्रेजेंट सिंपल का ही टेंस इस्तेमाल होगा। और गाइस सबसे, अ, बढ़िया बात ये, ये आप जहन में रखिएगा, अ, एक छोटी सी यहाँ पे आप ट्रिक भी समझ सकते हैं, बोल सकते हैं, या, अ, एक, अ, नोट भी यहाँ पे इसको लिखेंगे, ये एक नोट है तो याद रखने की चीज़ है। अगर आपको एग्जाम्स में कोई भी सेंटेंस ऐसा दिया गया होगा जिस सेंटेंस में ये वाले वर्ड्स आते होंगे, जैसे आपको एग्जाम्स में पूछा गया हो कोई भी सेंटेंस हो, उसमें जनरली आता है आपको नजर, उसमें आपको डेली नजर आता है, ये वाला वर्ड होता है। जैसे कि हमने देखा था, अ, for example, uh, I bath daily, तो मैं रोज क्या कर रहा हूं, नहाता हूं रोज, तो आदत है मेरी। तो ये डेली वाला लफ्ज जब आपको दिखेगा कहीं पे एग्जाम्पल में, ये जनरली जब आपको दिखेगा, ओकेजनली आपको दिखेगा, तो ये वाले जब आपको वर्ड्स दिखेंगे तो निश्चित होकर वहां पे प्रेजेंट सिंपल का उपयोग, ये, ये जो है टेंस का इस्तेमाल कीजिएगा। तो वहां पे जहां पे आपको कौन से वर्ड्स दिखे, जनरली हो, डेली हो या ओकेजनली। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल यहां पे देता हूं, फॉर एग्जाम्पल जनरली Buses dash at bus stops. तो बसेस क्या करती हैं वो जनरली, जनरली, जनरल थिंग है, क्या कर रही है जनरली जो बसेस होती हैं वो क्या होती है, अगर आपको वर्ब दिया जाए हाल्ट तो यहाँ पे क्या आ जाएगा गाइस, तो कोई सोच रहा होगा हाँ यहाँ पे तो एस हमेशा शायद ऐड कर रहे हैं, तो वैसा वाला यहाँ पे नहीं होगा अभी, अभी तो इसके साथ हाल्ट ही आएगा, because इस समय जो है हमारा जनरली बसेस, बसेस जो है हमारा प्लूरल है, तो जब प्रेजेंट सिंपल में प्लूरल आ जाएगा सब्जेक्ट, तो यहां से कौन सी फॉर्म आ जाएगी, प्रेजेंट फॉर्म ऑफ वर्ब, तो हाल्ट तो प्रेजेंट फॉर्म ही है, हाल्ट का मतलब है स्टॉप, तो जनरली जो बसेस होती हैं वो स्टॉप करती हैं कहां पे, बस स्टॉप पे ही रुकेंगी, ठीक है, ऑब्वियसली ये तो ऑब्वियस सी चीज है। तो इसी तरह ये वाला वर्ड दिखा तो मैंने कौन सा टेंस इस्तेमाल किया, प्रेजेंट सिंपल का टेंस इस्तेमाल किया। तो गाइज ये थी प्रेजेंट सिंपल के बारे में जो इसका वर्किंग रूल था, ये वर्क कैसे करता है, ऑक्सिलरी तो नहीं होगी इस्तेमाल, प्रेजेंट फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल होती है, जैसे राइट वॉक टॉक एटसेट्रा। तो जब सब्जेक्ट होगा थर्ड पर्सन सिंगुलर, वो आपने जाना थर्ड पर्सन सिंगुलर क्या होता है, यहाँ पे पर्सन में हमने जो अभी देखा, तो उस समय तो एस फॉर्म और एस फॉर्म इस्तेमाल होगी। इसी तरह नेगेटिव बनाने के लिए क्या होगा, नेगेटिव बनाने के लिए इसमें जो है do, do not and does not का इस्तेमाल होगा, तो do not कभी इस्तेमाल होगी वो भी देख लिया, डज not उस समय इस्तेमाल होगी जब थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा, ही she it और कोई सिंगुलर नेम, लेकिन डज के पीछे फिर कौन सी वर्ब फॉर्म ऑफ वर्ब आ जाएगी, प्रेजेंट फॉर्म, फिर एस वाली नहीं आएगी। इसी तरह सेंटेंस स्ट्रक्चर के बारे में आपने जाना, तीन सेंटेंस स्ट्रक्चर्स देखे। इसी तरह एप्लीकेशंस में सबसे पहला हैबिचुअल एक्शन के साथ इस्तेमाल करना है प्रेजेंट सिंपल को, जनरल थिंग्स के साथ, एडमिटेड फैक्ट्स या यूनिवर्सल फैक्ट्स के साथ, रेडियो और टीवी कमेंट्री या कोई भी इवेंट की कमेंट्री उसके साथ, या कोई एक्शन जो फ्यूचर में होने वाली हो लेकिन उसका कोई डेफिनेट शेड्यूल हो, या कोई एक्शन जो पास्ट में हुई है लेकिन प्रेजेंट में उसको एम्फेटिक बनाना है, या कोई भी ट्रेन टाइमिंग है या फिक्सचर है, तो उन इन सभी चीजों के साथ, इन सभी एक्शंस के साथ आपको कौन सा टेंस इस्तेमाल करना है, प्रेजेंट सिंपल का टेंस इस्तेमाल करना है। तो होप, I hope guys कि आपने इस वीडियो को बहुत ही एंजॉय किया होगा। तो इसी तरह की कोशिश हम करेंगे आगे के वीडियोज़ में भी, तो uh, कोशिश कीजिएगा इन टेंसेस को अच्छी तरीके से समझने की, क्योंकि ये बहुत ही हमें काम आने वाले हैं। और please do let me know कि हम टेंसेस सारे के सारे डीपली हमें उनको पढ़ना है कि ऐसे ही हम उन टेंसेस के बारे में थोड़ा जानेंगे, वो टेंसेस है तो ऑब्वियसली मैसेज करके या हमें मतलब ये जानना होगा कि हम टेंसेस को ऐसे ही कंटिन्यू करें कि वो वाले टेंसेस करें जो एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, जिनमें से एग्जाम्स में पूछा जाता है। लेकिन उस हिसाब से भी ये टेंसेस बहुत आपके लिए बहुत ही बहुत ही बढ़िया टॉपिक है, इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो नरेशन वाला पार्ट है वो भी इसी पर डिपेंडेंट है, एक्टिव पैसिव्स का भी इसी पर डिपेंडेंट है, कंडीशनल्स भी इसी पर डिपेंडेंट है। तो इसलिए इन टेंसेस को अच्छी तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा। तो hope guys you will enjoy this video a lot. Thanks.